गंटे में कुल मिला करके ढाई गंटा बच्चा रोता है तो कोई दिक्कत नहीं है रोने देना चाहिए ढाई गंटे से अजिक बच्चा रोता है तो फिर उस्थो पेट में दिक्कत हो सकती है इसलिए अमलतास की फली को तोड़ करके उसका थोड़ा सा टुकड़ा नाखुन क जितना टुकडा पानी में भीगो करके उसमें दो बूंद गोमुत्र डालके उस बच्चे को उसकी गुटकी देनी चाहिए बाल अवस्ता के उधर रोग को गोमुत्र और अमलतास मिटा देता है फिर भी बच्चा रोना बंद नहीं करे तो समझ लेना चाहिए कि बच्चे को नजर लग गई है अब आपको होगे कि विज्ञान के जमाने में नजर लगना ये बात तो बिल्कुल भी हजम नहीं होती तो नजर लगना अंद विस्वास नहीं विज्ञान ही तो है नजर कोई डाकन भूत की थोड़े ही लगती है कोई प्रेट पिसाच की थोड़े ही लगती है नजर का मतलब सर्विश व्यूग हर व्यक्ति की आँखों से किरणे निकलती है आपके आधार कार्ड इसी आधार पर तो बनते हैं हर व्यक्ति की आँखों से 24 घंटे जब तक खुली रहे आँख रेज निकलती है किरणे निकलती है बच्चा जब छोटा होता है उसका हरदा है बहुत कॉमल होता है छोटे बच्चे का सॉंदर भी बड़ा गजब को होता है बच्चा बड़ा सुंदर दिखता है अती सुंदर बच्चे को जब बहुत देर तक देखता रहे कोई तो तेज किलों के प्रभाव से उस बच्चे के हरदे में ख्षोप पैदा होता है और उसके कान बच्चा रोता है यह है नजर उतारना यह नजर का प्रभाव अब नजर उतारने के लिए कई बार माता पिता यह दुर दुर भागते फिरते जबकि अगर किशी की नजर लग जाए तो कहीं भागने की जरुरत नहीं है आप अपने बच्चे को सीधा ले जाओ गाए माता के पास गाए माता की पुँच को उसके सीर पर गुमा के गो की पुँच का जाड़ा दे दो और गो के चरणों की रज उठा करके उसके मस्तक पर लगा दो बच्चे की नजर उतर जाए यहां दोनों तरफ भागवत वक्ता भी राजमान है और स्रीमद भागवत जी में ही प्रसंगा आता है कि जब पूतना की नजर कनया को लगी तो गोपिया सीधी गोष्ट में ले गई गोसाला में गाए माता की पुँच सिर पर गुमाई गो माता की पुँच से जाड़ा दिया और गोमाता की चरणों की रज जिसमें गोवर मिला हुआ था वो ठाकुर जी के मस्तक पर लगा दिया नजर उतर गई जो सारे नजराने देती है उसकी पुँच हमारी नजर को उतार लेती है